हेलो नमस्कार आप सभी का फिर से स्वागत है बीटेक पर और आज हम बात करने जा रहे हैं मोटोरा के मोटो पल्स एसकेप वाइरलेस ब्लुटू स्पीकर्स का रिव्यू और उसकी अन्बॉक्सिंग सो लेट्स चेक इट आउट तो आज हम इन स्पीकर्स का रिव्यू करेंगे यह स्पीकर्स काफी मतलब बजट में नहीं आता है यह एक्चुली प्रीमिम ब्लुटू स्पीकर्स है इनका प्राइस 2500 से 3500 के बीच में रोटेट होता है पर हाँ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको उपतान चांग हूँ अगर आपने अभी तक हमारे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द कीजिए और साथ ही साथ आप मुझे फेस्बूक और इस्टाग्राम पर फोलो है और इनको बताएगा है कि यह लाइट वेट है और फोल्डेबल है लेट साथ पर देखेंगे तो हमें इसके सार एस्पेक्स दिये गए है माइक्रोफोन इंटिग्रेट है इसके अंदर लाइट वेट है 60 फीट तक इसकी रेंज है और बागी सब कुछ और राइट साइड पर हमें इसकी स्पेसिफिकेशन दी हुई है कि हमें इनके क्या-क्या ड्राइवर्स क्या-क्या फ्रिक्वेंसी रिस्पांस और क्या-क्या मिलता है तो जैसे कि आप देख सकते हैं इसके अंदर 40 mm का नियोडियम मैगने ड्राइवर है जो काफी अच्छा परफॉर्म करता है बॉक्स को उपन करते हैं सबसे पहले हमें हमारे हैडफॉन्स मिलेंगे और हैडफॉन्स काफी लाइटवेट लग रहे हैं और इनकी बिल्ट क्वालिटी काफी प्रिमियम लग रही है यहाँ पर आप इयरकप्स देख सकते हो इनकी पैडिंग काफी अच्छी है और उपर जो head strap है जो headband है हमारा एक तरह से उस पर भी काफी अच्छी और काफी थिक पैडिंग दी गई है इन दोनों को चलो headphones को side पर रख देते हैं और box के अंदर देख लेते हैं और क्या है तो यहां से इसे pull करेंगे तो हमें इसके अंदर एक और छोटी polythine से मिलेगी जिसके अं एक charging cable मिलेगी इसके अंदर हमें charging adapter नहीं मिलता है तो अब हम अपने headphones को देख लेते हैं headphones के right वाले ear cup पे हमें मिलेगी aux input जिसके through हम directly wire से भी अपने songs को play कर सकते हैं साथी साथ एक charging port मिलेगा और एक LED light और एक microphone और left वाले ear cup पे कुछ नहीं है right वाले ear cup पे हमें buttons भी मिलते ह उपर की side हमें call attend करने का play pause करने का और साथ की साथ on करने का button एक ही button है दिया गया हमें और volume up down के buttons left और right side दिये गए हैं तो यह थी इसकी unboxing अब चलते हैं इसके review की तरफ तो इन headphones को मैं around 4 days से use कर रहा हूं और अगर बात करो सबसे पहले इनकी battery life की तो 4 days में अभी तक इनकी battery खतम नहीं हुई है और आज ही जाके मैंने इसे थोड़ा वह चार्ज करा था क्योंकि मेरे को लगा था कि यह जब songs कर रहा था तो बीच में battery low की एक इंडिकेशन होती है एक tune होती है वह बजा के बता रहा था कि battery low है तो आज जाके मैंने इनी चार्ज करा और daily मैंने battery खतम क मिलते हैं और काफी light weight है और जैसे कि आप देख सकते हो इस तरह से है इनके ear cups काफी अच्छ है अगर मैं इसे अपने head पर लगाता हूँ तो जैसे कि आप देख सकते है ये ears को fully तरह करते है और over the ear है और इसकी वज़े से ही इनकी noise cancellation काफी अच्छी है noise cancellation इसकी इतनी अच्छ है कि भार की कुछ आवास सुनाई नहीं देती अगर आप 80% volume पर हो तब भी हाँ हलाकि अगर आप 20% volume पर हो तो अगर आप ध्यान से सुनना चाहो तो सामने वाले भार की आपको लगेगा कि कुछ नगुछ आवास आ रही है पर 50% से उपर volume जाने के बाद आपको कोई आवा इनकी काफी है तो जैसे कि आप देख सकते हो इस तरह से फोल्ड हो जाएंगे और इन्हें आप इसली अपने किसी बैग विगारा में रखके यूज कर सकते हो आप ट्रैवल कर सकते हो इन्हें और साथी साथ आप चाहो अगर आप रास्ते में जा रहे हो और इनकी बैटरी की खतम हुजाती है अगर आपकी बैटरी खतम नहीं होने वाली है अगर कर सकते हो बात करते हो इसके कुछ यूनीक फीचर्स की जो इस हैटफोंस पे आते हैं सबसे पहले फीचर की बात करू हो तो इसके अंदर जब हमने 80% सेट कर रखी है तो डारेक्ली 80% पर सौंग प्ले नहीं होगा सौंग पहले जीरो से स्टार्ट होगा और जरेदीर 80% दंग जायेगा जिससे हमारे कानों को उतनी प्रवल्लम नहीं होती आपने कई बार देखा होगा कि सौंग अगर आप पोस करके प्ले करते हो और इसकी क्वालिटी की कि ये वियर करने में कितना कमफटेबल है तो ये काफी कमफटेबल है अगर आप इसे काफी देर तक भी वियर करके सौंग इंजोई करते हो तो भी आपको कोई प्रवल्लम नहीं होगी ये काफी कमफटेबल है और आपको नहीं लगेगा कि आपने कोई heavy band सा पहन रखा है और नहीं ये आपके head को दबाता है जिसे आपके ears में या head में pain हो इसका sound crystal clear है और बिल्कुल punchy sound है यू नहीं कि बिल्कुल empty हो या फिर यू नहीं कि बिल्कुल heavy bass हो इसके अंदर बिल्कुली equalized sound है तो ये headphones काफी अच्छे है build quality काफी अच्छी है sound performance काफी अच्छी है sound की अगर बात करें तो voice clarity काफी अच्छी है और मुझे अभी तक की मेरे पाथ जितने भी headphones है सबसे अच्छे लगी हाला कि आपको लगेगा कि bass कम है पर मेरे recording bass बिल्कुल भी कम नहीं है जितना एक song में punch होना चाहे उत्रा punch है ये नहीं कि ये कुछ होते है जो bass heavy headphones होते है जो सिरफ punch पे ध्यान देते है जो सिरफ bass पे ध्यान देते है और उनके अंदर ordinary song से actually ज्यादा bass मिलता है तो वो चीज इनके साथ नहीं है इनके अंदर एक perfect music playback का मज़य आता है और बिल्कुल original sound मिलते है हमें ये नहीं कि कुछ होते है जो सिरफ treble पे ध्यान देते है तो उनका flat music मिलता है और कुछ होते है headphones जो सिरफ bass पे ध्यान देते है उनका हमें hip hop या rock songs के लिए मिलता है ये overall हर चीज के लिए अच्छ है अगर आप hip hop या rock music सुनते हो या फिर आप simple melody songs सुनते हो हर चीज के लिए ये headphones काफी अच्छ है तो आप conclusion पे आते है कि आपको ये headphones लेने चाहिए और नहीं लेने चाहिए तो मेरे recording अगर आपको 2500 में ये headphones मिल जाते है आपको वायरस compatibility मिलती है और इतना अच्छा battery backup मिलता है और ये चार जोने में भी एक से त्रेड़ गंट है लेते है ज्यादा नहीं लेते और इतना अच्छा battery backup मिलता है तो आपको 2000 ये 2500 में ये ले लेने चाहिए पर अगर आपको ये 3000 से उपर में मिलते हैं मालो तो आप मैं recommend नहीं करूँगा क्योंकि उनमें फिर इतना heavy budget जाने के बाद आपको और अच्छी ची brand के sanitizer अगरा के भी देखने को मिल जाएंग headphones हाला कि मैंने उन्हें टेस्ट नहीं करा इससे calls भी कोई problem नहीं आती सामने receiver को भी अच्छी वास सुनाएं देती है और मुझे भी receiver की वास साफ सुनाएं देती है मैंने इसे अपनी जो editing करता हूँ editing में भी try करा editing में भी एक एक noise का पता लग रहा था जो मेरी editing में आ रही थी हाला कि जो दूसरे headphones थे उनमें मुझे नहीं पता लग रहा था पर इनमें मेरे को पता लगा जो background noise थी उसके बारे में और मैं noise शुरूब करने में उसमें और असानी हुई तो दोस्तों ये था इसका review में आशा करता हूँ कि आपको ये video पसंद आई होगी और हाम माफ कीजिएगा मेरा गलास थोड़ा खराब है cold हो रखा है तो उसके लिए मैं माफी चाहूँगा तो अगर आपको ये video पसंद आई तो like, comment, share करें और हमारे channel से जुड़े रहे और देख तरह ये btec मैं मिलूँगा आपसे अगली video में तब तक के लिए, bye bye, have a nice day